नमस्कार दोस्तों, Court Marriage Office में यानी कि सीएमओ में आज एक बार आप सभी दर्शकों का फिर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज दोस्तों मैं फिर आया हूं आज आपके बीच में एक नई वीडियो के साथ में, एक नई जानकारी के साथ। जैसा कि काफी सारे कपल्स हमें कमेंट करके भी हमसे पता करते हैं कि सर Court Marriage जब हम करेंगे Court Marriage Office में आकर, तो क्या Court Marriage हमारी कुछ समय बाद, 45 दिन बाद, 6 महीने बाद या 3 महीने बाद या 90 दिन बाद पक्की मानी जाएगी, या Court Marriage करने के बाद क्या हमें किसी अज्ञात स्थान पे या कहीं पर छुपकर रहना होगा हम लड़का लड़की को शादी करने के बाद, जिससे कि किसी को पता ना चले, कोई हमें पकड़ ना पाए। तो दोस्तों इन सभी सवालों के जवाब आज आपको मेरे वीडियो के इसमें माध्यम से मिल पाएंगे, जिससे कि मेरा पूरा प्रयास रहेगा कि आपके दिमाग में यदि Court Marriage से जुड़े कुछ भी अगर ऐसे प्रश्न हैं तो मेरे वीडियो के माध्यम से आपके प्रश्न वो आपके डाउट्स क्लियर हो सके। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसा कि दोस्तों मैं समझ सकता हूं कि आजकल सोशल मीडिया का जमाना है, व्हाट्सएप फेसबुक का जमाना है, तो आप लोग जो अपनी Court Marriage करना चाहते हैं तो आपके पास में कहीं ना कहीं से घूम फिरकर एक मैसेज कहीं ना कहीं से पहुंच जाता है आपके व्हाट्सएप पर या आपके फेसबुक पर, जिसमें कि ये होता है, लिखा होता है कि आपकी Court Marriage 3 महीने बाद पक्की मानी जाएगी। जो Court Marriage करना चाहते हैं उनको कुछ समय के लिए छुप कर रहना होता है, या Court Marriage आपकी 6 महीने 45 दिन बाद या 90 दिन बाद पक्की मानी जाएगी। तो दोस्तों मैं आपको अपने वीडियो के माध्यम से बताना चाहूंगा कि Court Marriage Office में भी हमारे Court Marriage Office के अंदर एक सर्वे किया गया था। यदि आप चाहें तो हमारे Court Marriage Office के चैनल के ऊपर कम्युनिटी में जाकर आप देख सकते हैं। वहां पर हमने एक प्रश्न पूछा था आप सभी लोगों से कि Court Marriage करने के कितने दिन बाद पक्की मानी जाती है, जिसमें कि दोस्तों हमें भी आश्चर्य हुआ कि 80% लोगों ने तो उसका जवाब बिल्कुल सही दिया था, लेकिन 12% 13% लोगों ने उसमें जवाब उसका गलत दिया। यानी कि कई सारे लोगों में ये अज्ञानता है और उनको कानून की पूरी नॉलेज नहीं है और इस विषय में भी पूरी जानकारी नहीं है कि Court Marriage कितने दिनों बाद पक्की मानी जाती है। तो दोस्तों मैं आपको अपने वीडियो के माध्यम से आज मैं बताना चाहूंगा कि जो भी कपल्स बालिग हो चुके हैं, जो भी आप लोग बालिग हो चुके हैं, यदि आप लोगों ने अपनी Court Marriage करने का डिसीजन ले लिया है तो दोस्तों जिस दिन भी आप अपनी Court Marriage करने के लिए आते हैं उसी दिन आपकी Court Marriage होती है, उसी दिन आपके जो है आपके जब जज साहब के सामने बयान हो जाते हैं तो जिस दिन आप अपनी Court Marriage करते हैं उसी दिन से आपकी Court Marriage पूरी तरीके से पक्की मानी जाती है। ऐसा नहीं होता कि आपकी Court Marriage होने के 2 दिन बाद या 3 दिन बाद कोई घर वाले आपका तलाक करवा दें या आपकी Court Marriage को खत्म करवा दें या आपके पारिवारिक सदस्य या कोई माता पिता, भाई बहन, लड़का और लड़की को कोई अलग करवा सके। दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है।
साथ ही मैं आपको इसकी यही बताना चाहूंगा कि हमारे हिंदू मैरिज एक्ट के अंदर जिस प्रकार से आपकी Court Marriage होती है तो उसी प्रकार से ऐसा नहीं कि आपका तलाक आपका एकदम हो जाता है या आपकी Court Marriage कैंसिल एकदम हो जाती है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है। कानून के अंदर तलाक का, कैंसिलेशन का, मैरिज का उसका एक अलग प्रोविजन है, डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज का भी, तो जिसमें कि आप उस प्रोसेस के साथ जाके यदि आप अपना तलाक लेना चाहें तो आप तलाक ले सकते हैं उसके बाद में। लेकिन ऐसा नहीं है कि आज आपने शादी करी और कल आपने तलाक के लिए फाइल कर दिया, या आपके माता पिता ने कोई आपका तलाक के लिए फाइल कर दिया, या आपकी शादी को कैंसिल करवा दिया। तो दोस्तों ये पूरी तरीके से एक भ्रामक और एक झूठी खबर होती है। मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि आप कभी भी ऐसी किसी भी न्यूज के ऊपर आप लोग विश्वास बिल्कुल ना करें, क्योंकि जब आप एक बार Court Marriage कर लेते हैं तो वहां पर आपके जज साहब के सामने बयान होते हैं, जज साहब आपको मैरिज का सर्टिफिकेट इशू करते हैं, गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट आपको मिलता है और उस सर्टिफिकेट को आप लोग ऑनलाइन भी चेक करते हैं। आप लोग गवर्नमेंट पोर्टल के ऊपर जाकर आप अपना मैरिज सर्टिफिकेट ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। तो ये कहना दोस्तों बिल्कुल गलत है। यदि आज से कोई भी अगर आपके मित्र मंडली में यदि आपके कोई फ्रेंड या आपके कोई पारिवारिक सदस्य या कहीं पर भी कोई ऐसी न्यूज अगर फेक आपके पास में यदि आती है कि कोई जिसमें ये बोलता है कि आपकी Court Marriage करने के बाद में आपकी Court Marriage चार महीने, पांच महीने या छह महीने बाद पक्की मानी जाएगी, या नब्बे दिन बाद या दो महीने बाद पक्की मानी जाएगी, या आपकी Court Marriage करने के बाद में आपको कुछ समय के लिए आपको छुप कर रहना होगा, या आपके माता पिता आपकी Court Marriage करने के बाद आपको अलग कर सकते हैं या तलाक करवा सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। आप किसी भी ऐसी झूठी खबर के ऊपर जीवन में कभी भी भरोसा बिल्कुल ना करें। तो इसी प्रकार से दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जैसा कि आपने Court Marriage Office में हमारी जो वीडियोस आपने देखी होंगी अभी तक, उसमें हमारे इस चैनल के ऊपर काफी सारी वीडियोस जो बनाई गई हैं वो मैक्सिमम वीडियोस Court Marriage से जुड़ी हुई हैं। लेकिन दोस्तों एक खुशी की खबर है कि जो हमारा दूसरा चैनल है जिसका नाम है द लीगल हेडलाइंस, वहां पर अगर आप जाएंगे तो वहां पर आपको कानूनी जो प्रक्रियाएं हैं, जो कानूनी व्यवस्थाएं हैं अलग-अलग, उसके ऊपर आपको वीडियो देखने को मिलेंगी। जैसे कि एफआईआर कैसे की जाती है, यदि घर में चोरी हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए, तो काफी सारे इस प्रकार से अन्य टॉपिक के ऊपर भी आपको वहां पर वीडियो देखने को जरूर मिलेंगी। तो दोस्तों मेरा आपसे निवेदन है, यदि Court Marriage से जुड़े अगर आप कुछ सवाल पूछना चाहते हैं, यदि आपके दिमाग में कोई भी ऐसे प्रश्न है तो सुबह दस बजे से लेकर शाम को सिर्फ सात बजे तक आप हमारे नंबर पर कॉल करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारे द्वारा आपकी पूरी मदद जरूर करी जाएगी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें अपने मित्रों के साथ में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें जिससे कि आगे आने वाली वीडियोस आपको देखने को मिल सके। Thank you so much for watching this video.